ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। रुक करेंगे कुछ और खबरों का। यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने गुरुवार को Lucknow में स्वास्थ्य भवन के इंटीग्रेटेड कमांड सेंटर का उद्घाटन किया। सूबे के एक सौ ग्यारह जिला अस्पतालों को कमांड सेंटर से जोड़ा गया है, जिसकी चौबीस घंटे मॉनिटरिंग होगी। प्रदेश के स्वास्थ्य महानिदेशक डॉक्टर दीपा त्यागी का कहना है कि सेंटर के एक्टिव होने से हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की क्वालिटी में सुधार होगा। उन्होंने ये भी बताया कि कैसे कमांड सेंटर काम करेगा और कितना इससे लाभ मिलेगा, साथ ही डेंगू की बीमारी में ये कितना फायदेमंद होगा। anaadi tv के Lucknow संवाददाता अनूप चौधरी ने महानिदेशक स्वास्थ्य डॉक्टर दीपा त्यागी से खास बातचीत की।
महानिदेशक डॉक्टर दीपा त्यागी जी हमारे साथ है। आज कमांड सेंटर का मैम उद्घाटन हुआ, ये किस तरह से फंक्शनिंग करेगा, किस तरह से इससे मरीजों को लाभ मिलेगा?
एक सौ सात अस्पताल हैं जिनमें सोलह जगह पॉइंट you चुने गए हैं, जिसमें रजिस्ट्रेशन काउंटर है, सब डॉक्टर्स के कंसल्टेशन चैम्बर हैं, ब्लड कलेक्शन सेंटर है, इमरजेंसी है, लेबर रूम के सामने जहां स्टाफ नर्स को और डॉक्टर को होना चाहिए वो है, ओ टी के सामने की जगह है, विभिन्न I P D के वार्ड्स हैं, वहाँ पर डॉक्टर्स द्वारा राउंड लिया जाता है, फिर उसके बाद नर्स अपना काम करती है, सफाई होती है, बायो वेस्ट का प्रॉपर डिस्पोजल होता है, हॉस्पिटल साफ सुथरा रहता है, किसी किस्म का कोई मरीज को असुविधा ना हो, स्ट्रेचर, व्हील चेयर, पीने का पानी, हर चीज़ की उपलब्धता परखी जाती है। ये सोलह पॉइंट ज़रूर हैं, लेकिन चिकित्सालय के अनुसार इन कैमरों की संख्या में परिवर्तन हो सकता है, कहीं-कहीं हो सकता है पैंतीस चालीस कैमरे भी लगें, क्योंकि इन्हीं जगहों पर सारी सेवाएं दी जाती हैं, अतः इन्हीं सेवाओं की सतत निगरानी के लिए और लाइव दिखता रहे हर पल, उसके लिए ये योजना है और इससे डेफिनेटली सुधार हुआ है और होगा और इसको सारे अस्पतालों में लगाया जाएगा। जिला।
मैम, क्या इसके लिए इसको आज फॉलो किया गया, आज इसका उद्घाटन हुआ, क्या ये रन पे भी चल रहा था, पहले एक्सपेरिमेंट हुआ है तब जाके जब ये सफल हुआ तब जाके आज इसका उद्घाटन हुआ? और मैम इसकी मॉनिटरिंग के लिए क्या डॉक्टर हमेशा चौबीस घंटे रहेंगे, वहाँ पे अवेलेबल रहेंगे? अगर कहीं पे कोई दिक्कत होती, चूंकि मॉनिटरिंग हो रही ऑनलाइन है, तो अगर दिक्कत होती तो कैसे कम्युनिकेट करेंगे और कैसे पेशेंट को राहत मिलेगी वहाँ पे?
देखिए, ये तो बहुत दिनों से चल रहा है। हर अस्पताल के डॉक्टर अपने कमरे में इंचार्ज स्क्रीन लगाते थे और पूरे हॉस्पिटल की स्वयं निगरानी करते थे, लेकिन उस निगरानी को इम्प्रूव करने के लिए राज्य स्तर पे उसकी निगरानी स्टार्ट हुई है। तो चल तो बहुत दिनों से रही है योजना, राज्य स्तर पर ये पिछले एक महीने से हम इसे धीरे-धीरे पूरा कर रहे थे और उद्घाटन तो आज इसलिए कराया कि पूरी व्यवस्था हम लोगों ने खुद परख ली है, देख ली है, उसको अप टू the mark पाया है। तो आज हमने माननीय मंत्री जी से और राज्य मंत्री जी से उद्घाटन कराया है उसका, ये आ, सेवाओं की गुणवत्ता को निरंतर परखने के लिए और हम लोग संवाद कायम करते हैं। हमारे जो कॉल सेंटर में बैठे हुए आ, लोग हैं वो कॉल करते हैं तुरंत अगर कहीं पर कोई कमी देखने को मिलती है। प्रेजेंटेशन में बताया था ना, तुरंत व्हाट्सएप मैसेज भेजते हैं, आधे घंटे के अंदर अटेंड हो गया तो ठीक है, नहीं तो कॉल करते हैं, आधे घंटे के अंदर ठीक हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर जे डी स्तर का एक अधिकारी चौबीस घंटे वहां पर रहता है, आठ आठ घंटे की ड्यूटी पे वो खुद बात करता है। तो
यानी मरीजों को इसका सीधा फायदा मिलेगा जो आज इसका जो कमांड सेंटर का उद्घाटन हुआ है। मैम, दूसरा ये सवाल है कि डेंगू के पेशेंट मिलना शुरू हो गए हैं, तो डेंगू की रोकथाम के लिए पूरे यू पी में और क्या व्यवस्था की है, क्योंकि इस तरह से अभी पैनिक स्थिति यहाँ पे नहीं है। अगर डेंगू के मरीजों में इजाफा होता है तो कैसे उसको कंट्रोल करेंगे, स्टेबल करेंगे?
देखिए, हम लोगों ने डेंगू के लिए ये प्रयत्न किया है कि डायग्नोसिस पी एच सी पर हो जाए। जो बुखार होता है तो उसमें सबसे पहली जांच होती है सी बी सी की, जिसमें कि हम देखते हैं प्लेटलेट की स्थिति। तो हमने कोशिश करी है कि पी एच सी स्तर पे ये जांच हो जाए और जब प्लेटलेट में गिरावट आएगी तो वो मरीज अपने आप ही ऊपर और ऊपर के अस्पताल में भेजा जाएगा। डेंगू के इलाज के लिए पैनिक करने की तब भी आवश्यकता नहीं होगी अगर ज़्यादा लोगों को हो गया। उसके लिए हमें तैयार रहने के लिए कोई विशेष दवा की आवश्यकता नहीं होती है। जो एंटीबायोटिक आई we fluids हमारे पास हर समय वैसे भी उपलब्ध रहते हैं, वही डेंगू में भी चाहिए होते हैं। एक एक्स्ट्रा चीज़ चाहिए होती है कि प्लेटलेट्स ट्रांसफ्यूजन किसी किसी को ज़रूरत पड़ती है। जितने डेंगू के पेशेंट हैं उसमें से मुश्किल से पाँच छः परसेंट लोगों को प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन की ज़रूरत पड़ती है। उस प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन के लिए छियालीस ब्लड सेपरेशन यूनिट सैंक्शनड है और वो करीब करीब लगने के आखिरी चरण में है। तो ये डेंगू की तैयारी सिर्फ है alert, education, prevention and medicines की अवेलेबिलिटी और प्लेटलेट्स की अवेलेबिलिटी, वो सब कर चुके हैं हम लोग।
ठीक है, आप स्वास्थ्य महानिदेशक डॉक्टर दीपा त्यागी थी जिन्होंने जिन्होंने साफ जिनको सुना है, चाहे कमांड कंट्रोल सेंटर की बात हो उसमें भी गुणवत्ता में सुधार आएगा और डेंगू के मरीजों की बात हो तो उसमें किसी को पैनिक होने की जरूरत नहीं, हर स्थिति से निपटने के लिए स्वास्थ्य महानिदे स्वास्थ्य विभाग तैयार है। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सैनी के साथ अनूप चौधरी, anaadi tv, Lucknow.